दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में।
में
दोस्तों चलिए बिहार के टॉप बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं।
हैं।
वीडियो शुरू करने से पहले आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे।
आज की सबसे पहली खबर, बिहार ने तोड़ा पाकिस्तान का रिकॉर्ड, भोजपुर में एक साथ अठहत्तर हजार तिरंगा लहराया। जी हां, बिहार ने शनिवार को एक साथ तिरंगा लहराने में पाकिस्तान का विश्व रिकॉर्ड तोड़ दिया है।
आया।
भोजपुर के जगदीशपुर स्थित दुलौर के ऐतिहासिक मैदान में आयोजित बाबू वीर कुंवर सिंह विजय उत्सव केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की मौजूदगी में नया रिकॉर्ड बना।
में
इस कार्यक्रम में शाह के साथ अठहत्तर हजार से अधिक लोगों ने एक साथ पाँच मिनट तक झंडा लहराया। आपको बता दें कि दो हजार चौदह में पाकिस्तान ने एक साथ करीब संतावन हजार झंडे लहराने का रिकॉर्ड बनाया था। अगली बड़ी खबर, अमित शाह ने किया ऐलान, भारत सरकार बनवाएगी वीर कुंवर सिंह के नाम पर स्मारक। जी हां, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि भारत सरकार कुंवर सिंह का भव्य स्मारक बनवाएगी। वे भोजपुर के जगदीशपुर के दुलौर के ऐतिहासिक मैदान में शनिवार को कुंवर सिंह विजय उत्सव को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के सभी सेनानियों का स्मारक बनेगा। राजद पर निशाना साधते हुए कहा कि आज लालू प्रसाद का पोस्टर हटा, राजद के लोग सोच रहे हैं कि बिहार के लोग लालू राबड़ी के जंगलराज को भूल जाएंगे, यह संभव नहीं है। उन्होंने लोगों से पूछा कि आप जंगल राज को भूल सकते हो क्या? फिर कहा कि बिहार को बीमारों राज्यों से विकसित राज्य की ओर नीतीश कुमार व सुशील मोदी की सरकार ने किया है। अगली बड़ी खबर, इंटर में बढ़ेगी पाँच लाख नवासी हजार सीटें, छात्रों को पैंसठ सौ बारह स्कूल और कॉलेजों में नामांकन का मिलेगा मौका। जी हां, बिहार बोर्ड में इंटर में इस बार पाँच लाख नवासी हजार से अधिक सीटों की वृद्धि होगी। बिहार बोर्ड द्वारा राज्य भर के उनतीस सौ अड़तालीस उत्क्रमित उच्च मध्य विद्यालयों को ग्यारहवीं के लिए स्कूल कोड दिया जा रहा है। स्कूलों द्वारा आवेदन करने के बाद उनके मूलभूत संरचना के आधार पर विज्ञान, कला, वाणिज्यिक संकाय के लिए एक से तीन सेक्शन तक नामांकन की अनुमति बोर्ड दे रहा है। सीटों में वृद्धि से इस बार ग्यारहवीं में नामांकन के लिए बाईस लाख से अधिक सीटें होंगी। बिहार बोर्ड की माने तो दो हज़ार इक्कीस में ग्यारहवीं के लिए सत्रह लाख दो हजार सीटें थी, लेकिन इस बार यह संख्या बढ़कर बाईस लाख इक्यानवे हजार से अधिक हो जाएगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में पंद्रह जून तक आ जाएगा मानसून, हिंद महासागर की गर्मी का दिखेगा असर, इस बार सामान्य से अधिक बारिश। जी हां, हिंद महासागर की गर्मी का असर मानसून सीजन पर दिखाई देगा। इस बार बिहार में बारिश कम नहीं होगा, इतना ही नहीं मानसून भी समय से आएगा। मौसम विभाग के जानकारों का कहना है कि इस बार मानसून को लेकर जो स्थितियां बन रही है, इससे यह साफ है कि इस बार बारिश पूरी तरह से सामान्य होगी। मानसून भी तेरह से पंद्रह जून के बीच अपने समय पर आ जाएगा। वर्ष दो हज़ार इक्कीस में बिहार में तेरह जून को यास तूफान के कारण बिहार में जमकर बारिश हुई थी।
अगली बड़ी खबर, बिहार के छह जिलों में बारिश और वज्रपात का अलर्ट, अन्य जिलों में सताएगी गर्मी या मिलेगी राहत। जी हाँ, प्रदेश के उत्तर बिहार में आंधी पानी के बाद पूर्वा और दक्षिणी पूर्वा हवा का प्रभाव बढ़ा है। इसके प्रभाव से दक्षिण बिहार के कई स्थानों के अधिकतम तापमान में गिरावट आई है। मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार अगले 24 घंटे के दौरान सीमांचल क्षेत्र के अररिया, किशनगंज, पूर्णिया, नवादा, जमुई और बांका ज़िले के एक या दो स्थानों पर मेघ गर्जन, वज्रपात और बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। अगले 24 घंटे के दौरान इन जगहों पर रहने वाले लोगों को सुरक्षित स्थानों पर रहने की सलाह दी गई है। बड़ी खबर, बिहार में बाहर से आने वालों की होगी कोरोना जांच। कोरोना की चौथी लहर की आशंका से बिहार में सख्ती। जी हाँ, कोरोना वायरस के नए वेरिएंट के देश में आने के साथ ही संक्रमण के मामले भी बढ़ने लगे हैं। बिहार में भले ही कोरोना संक्रमण के नए मामले अभी नियंत्रण हो, लेकिन देश में कोरोना के नए मामले बढ़ रहे हैं। आपको बता दें कि पिछले चौबीस घंटे में प्रदेश में चार नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। इनमें दो संक्रमित पटना ज़िले से, एक सहरसा से, जबकि एक मरीज़ नालंदा ज़िले से मिला है। राज्य में अब कोरोना के एक्टिव मरीजों की संख्या बढ़कर पंद्रह पर पहुँच गई है। इससे पहले गुरुवार को सक्रिय मरीजों की संख्या ग्यारह थी। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत ने विभाग के पदाधिकारियों के साथ ही जिला स्तर पर तैनात पदाधिकारियों के साथ कोविड के नए मामलों और कोरोना जाँच की समीक्षा की। जिलों ने जानकारी दी कि प्रदेश में फ़िलहाल पचौसठ से पैंसठ हज़ार टेस्ट किए जा रहे हैं। अगली बड़ी खबर, पासपोर्ट वेरिफिकेशन के लिए बिहार के सभी थानों को मिला टैब, अब महज तेरह दिन में हो जाएगा काम। जी हाँ, राज्य के सभी एक हजार बेरासी पुलिस थानों को ऑनलाइन पासपोर्ट वेरिफिकेशन के लिए टैब उपलब्ध कराया गया है। पुलिस अब online M passport police app की मदद से पुलिस जाँच प्रतिवेदन दे रही है। पुलिस मुख्यालय का दावा है कि ऑनलाइन व्यवस्था शुरू होने के बाद से पीबीआर रिपोर्ट निर्गत होने का समय घट गया है। पहले इक्कीस दिनों में पुलिस जाँच प्रतिवेदन निर्गत होता था, जो अब घटकर तेरह दिन तक आ गया है। पुलिस मुख्यालय के अनुसार इस साल मार्च तक पासपोर्ट वेरिफिकेशन के एक लाख दो हजार छह सौ सत्रह आवेदन प्राप्त हुए हैं, जिनका निष्पादन किया जा रहा है। बड़ी खबर, बिहार के सरकारी दफ्तरों में प्लास्टिक के उपयोग पर पूरी तरह से लगा बैन, बोतल, फोल्डर और बैग का इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे कर्मचारी। जी हाँ, राज्य में एकल उपयोग वाले प्लास्टिक उत्पादों का उपयोग अब पूरी तरह वर्जित होगा। एक जुलाई से आम जनों के लिए इस पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। वहीं आम लोगों से पहले सरकारी दफ्तरों में इस पाबंदी को सौ फ़ीसदी लागू कराने का निर्देश दिया गया है। इसके लिए मुख्य सचिव आमिर सुबहानी ने राज्य सरकार के सभी विभागों को दिशा निर्देश जारी कर दिया है। इसके मद्देनजर भवन निर्माण विभाग ने भी मुख्य सचिव के आदेशों के शत प्रतिशत अनुपालन का निर्देश जारी कर दिया है। अगली बड़ी खबर, प्रारंभिक शिक्षकों के पचास हजार पद रह गए रिक्त, चार बार की काउंसलिंग में भी नहीं मिले योग्य अभ्यर्थी। जी हाँ, प्रारंभिक विद्यालयों में करीब इक्यानवे हजार पदों पर चल रही शिक्षक नियोजन प्रक्रिया में अब भी पचास हजार से अधिक पद खाली रह गए हैं। शिक्षा विभाग को योग्य अभ्यर्थी नहीं मिल रहे हैं, वह भी तब जबकि छठे चरण के तहत नियोजन प्रक्रिया चौंतीस महीने से चल रही है। चार बार योग्य अभ्यर्थियों के चयन को काउंसलिंग हो चुकी है। जुलाई व अगस्त 2021, फरवरी 2022 में भी काउंसलिंग के अलावा हाल ही में छुटी हुई नियोजन इकाइयों में चयन का विशेष चक्र हुआ है। नब्बे हजार सात सौ बासठ पदों के लिए चल रही नियुक्ति प्रक्रिया के तहत अब तक महज चालीस हजार ही नियुक्ति पत्र बांटे जा सके हैं। तीन काउंसलिंग चक्रों के तहत इकचालीस हजार पाँच सौ पंद्रह चयनित हुए हैं। इनमें से उनचालीस हजार संतावन की ज्वाइनिंग हुई है। वहीं अठारह अप्रैल से विशेष चक्र में करीब तेईस सौ पदों के लिए काउंसलिंग के दौरान तेरह सौ सत्रह का चयन हुआ है और नौ सौ बत्तीस को ही नियुक्ति पत्र दिए गए हैं। चार सौ पैंतालीस चयनित के प्रमाण पत्र संदेह होने के से उनकी जांच चल रही है। इस तरह चार चरणों को मिलाकर इक्यावन हजार प्रारंभिक शिक्षकों के पद रिक्त रह गए हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड इंटर कंपार्टमेंटल परीक्षा के प्रवेश पत्र जारी, सोमवार से होगा एग्जाम। जी हाँ, बिहार बोर्ड इंटरमीडिएट कंपार्टमेंटल सब विशेष परीक्षा का आयोजन 25 अप्रैल से 4 मई तक किया जाएगा। इसके लिए शनिवार को छात्रों को प्रवेश पत्र जारी किया गया है। कंपार्टमेंटल एग्जाम दो पारियों में होगी। पहली पाली नौ बजकर तीस मिनट से बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक होगी। वहीं दूसरी पाली एक बजकर पैंतालीस मिनट से शाम पाँच बजे तक चलेगी। इंटर कंपार्टमेंटल सब विशेष परीक्षा 2022 में परीक्षार्थियों को चप्पल पहनकर जाना होगा। जूता मोजा पहनकर जाने पर प्रवेश नहीं मिलेगा। सभी परीक्षार्थियों को चप्पल पहनकर ही केंद्र पर प्रवेश मिलेगा। जिला शिक्षा पदाधिकारी ने बैठक में उपस्थित दोनों केंद्र अधीक्षकों को कदाचार मुक्त माहौल में परीक्षा संपन्न करने को लेकर निर्देश दिया गया है। अगली बड़ी खबर, 30 अप्रैल को होगी जवाहर नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा। जी हाँ, जवाहर नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा 30 अप्रैल को होगी। परीक्षा को लेकर बिहार पूर्णिया जिले में 14 परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं, जहां इक्यासी सौ एक परीक्षार्थी परीक्षा में भाग लेंगे। शांतिपूर्ण और कदाचार मुक्त माहौल में परीक्षा के आयोजन को लेकर शनिवार को जिला स्कूल में जिला शिक्षा पदाधिकारी की अध्यक्षता में केंद्र अधीक्षकों की बैठक आयोजित की गई। बैठक में जिला शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा प्रवेश परीक्षा को लेकर सभी केंद्र अधीक्षकों को दिशा निर्देश जारी किया गया है। अगली बड़ी खबर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज बिहार के छह पंचायतों को करेंगे सम्मानित, बारह पुरस्कार बढ़ाएँगे प्रदेश का मान। जी हाँ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 24 अप्रैल यानी आज प्रदेश के छह ग्राम पंचायतों को सम्मानित करेंगे। इसमें चाइल्ड फ्रेंडली ग्राम पंचायत के लिए नालंदा जिले के हरनौत प्रखंड की सुंदरी ग्राम पंचायत और ग्राम पंचायत डेवलपमेंट प्लान अवार्ड के लिए वैशाली जिले के हाजीपुर प्रखंड स्थित अधवारा ग्राम पंचायत का चयन हुआ है। वहीं नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा कैटेगरी में जहानाबाद जिले के जहानाबाद प्रखंड के ग्राम पंचायत मांडिल को पुरस्कृत किया जाएगा। वहीं दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार के लिए वैशाली जिले के भवानपुर प्रखंड के मांगनपुर ग्राम पंचायत, जहानाबाद जिले के जहानाबाद प्रखंड के मंडिल ग्राम पंचायत, गया जिले के इमामगंज प्रखंड के बेकोपुर ग्राम पंचायत और खगड़िया जिले के बेलदौर प्रखंड के तेलिहर ग्राम पंचायत शामिल है। यह जानकारी शुक्रवार को पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने दी है।
बड़ी खबर, बिहार में बिजली का संकट, डिमांड बढ़ने से कटौती की स्थिति बनी। जी हाँ, बिहार भीषण बिजली संकट की चपेट में है। जी हाँ, सेंट्रल सेक्टर से बिहार को 1000 मेगावाट कम बिजली की आपूर्ति हो रही है और बढ़ती गर्मी के बीच बिहार में बिजली की डिमांड बनी हुई है, जिस कारण राज्य बिजली संकट की चपेट में आ गया है।
है।
बिहार में यह हालात तब है जब राज्य बिजली के मामले में सरप्लस स्टेट हो चुका है।
है।
राज्य में बिजली संकट की स्थिति ऐसी है कि पूरे प्रदेश में शाम छह घंटे तक रोटेशन में बिजली दी जा रही है। शाम छह बजे से रात बारह बजे तक प्रदेश में लोड शेडिंग करनी पड़ रही है।
है।
खासकर ग्रामीण इलाकों में बिजली संकट गहरा गया है। शहरी इलाकों को प्राथमिकता के आधार पर बिजली दी जा रही है। भीषण गर्मी के कारण इस समय सुबह की बिजली डिमांड अड़सठ सौ से चौसठ सौ मेगावाट पहुंच गई है, जबकि उपलब्धता चौवन सौ मेगावाट तक ही हो पा रही है।
बार
बड़ी खबर, पटना में अगले सप्ताह से दौड़ने लगेगी 50 प्राइवेट सीएनजी सिटी बसें, किराए में नहीं होगा कोई बदलाव। जी हाँ, अगले सप्ताह अंत तक 50 प्राइवेट सीएनजी सिटी बसों का परिचालन शुरू हो जाएगा।
लाओ।
ये बसें पीली सिटी राइड बसों की किराए दर पर ही चलेगी। नीतियों से प्रकाश ने बताया कि सीएनजी डीजल की तुलना में काफी सस्ता है, लिहाजा सीएनजी रूपांतरण के बाद बसों के किराए में वृद्धि का कोई प्रश्न ही नहीं उठता है। हालांकि पीली प्राइवेट सिटी राइड बसों की तुलना में ये बसें काफी सुविधाजनक होगी। इनमें न तो यात्रियों को बैठने पर सीट के पास निकले कांटे से कपड़े फंसने का डर रहेगा और न ही खड़े रहने पर सिर के छत से टकराने का खतरा रहेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सरकार ने प्राइवेट पीली सिटी राइड बसों को भी शहर से बाहर करने के लिए उनको प्रति बस साढ़े सात लाख अनुदान देकर सीएनजी में बदलने का निर्णय लिया है। इसके लिए 50-50 बसों का आठ चरणों में शहर से बाहर किया जाएगा। और अब पाँच से बारह साल के बच्चों को भी लगेगा टीका, कोर्बेवैक्स वैक्सीन को मिले मंजूरी। जी हाँ, कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों के बीच गुरुवार को drug controller general of India के विशेषज्ञ पैनल ने पाँच से बारह वर्ष की आयु के बच्चों के लिए कोर्बेवैक्स वैक्सीन के इमरजेंसी इस्तेमाल की सिफारिश की है, जिसके बाद अब केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अंतिम मंजूरी से पहले वैक्सीन को डीसीजीआई की अनुमति का इंतजार है। फिलहाल यह वैक्सीन 12 से 14 साल के आयु वर्ग के बच्चों को लगाई जा रही है। इंडिया टुडे ने पीटीआई के सूत्रों के हवाले से कहा है कि सीडीएससीओ की कोविड 19 विषय विशेषज्ञ समिति ने बायोलॉजिकल ई के इमरजेंसी इस्तेमाल के आवेदन पर विचार विमर्श कर 5 से 11 साल के बच्चों के लिए कोर्बेवैक्स की मंजूरी देने की सिफारिश की है। हैदराबाद स्थित फर्म बायोलॉजिकल ई की ओर से विकसित कोर्बेवैक्स कोविड 19 के खिलाफ भारत का पहला स्वदेशी रूप से विकसित आरबीडी प्रोटीन सब यूनिट वैक्सीन है।
है।
आज के लिए आपका सवाल बताए कि लालू यादव के रिहा होने पर बिहार में राजद को अब मजबूती मिलेगा या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।